अब आपको अब आपको अब्रिवन और आपका एकेस अकेड़निप फॉर सेसे में बहुत-बहुत सौगत हैं तो गाइस हम लोग आज पॉलिटी की लेक्चर में हम लोग भारत की अनुसूचिया पढ़ने वाले हैं हम लोग आज पढ़ेंगे अनुसूचिया मोगल समिधान म अभी वर्दमान में कितनी अनुसूचिया हैं तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं बहुत ही असानी होती है जैसे आप पुछला पुराना हुआ चीज़ों को यदि आप माइंड में अगर रखे हुए तो आज हम पढ़ाऊं को वो बहुत ही अच्छे तरीके साथ हैं और आ सबको समझ में आएगा तो देखे हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था संभीधान के प्रावधान और संभीधान वाद किसे कहते हैं तो आज हम उसको ही बस दो मिनट में रिकैप कर लेंगे फिर हम लोग बढ़ेंगे अनुसूचियां तो देखे जो संभीधान के प्रावधान संभीधान के प्रावधान यह आप लोगों ने वाला लेक्चर नहीं देखा तो प्लीज उस लेक्चर को जाके देखे बहुत इंपोर्टेंट लेक्चर है वो तो और गाइस जो भी लोग भी पहली बार मेरी वीडियो में जोड़े हुए हैं जो भी लोग और नम्य प्लस अनम्य इन तीन संभीधान के प्रावधानों के बारे में हम लोग ने चार्चा की थी नम्य प्रावधान जैसा जिसमें संभीधान संसोधन की प्रक्रिया जो है बहुत ही सराल होती है अनम्य संभीधान से क्या आसा है कि जिस देश के संभीधान में संभीध सरभ होती है और कुछ प्राध्dharn के लिए क्से संभिधान प्रिट्ट हं वहां सब्दस में जढ़िए दो किसके अंतर गाता है देखेव के अंधर नामे प्लस बात क्या जाया inna adi जो अले दिलिखित और वाने बाए लिखित समतं होता है क्या होताय रिकिन सकते हैं अनाम में भी हो सकते हैं लेकिन जो लिखित सम्विधान होगा उसकी प्रकरती हमेशा ही अनाम में आएगी इतनी सारी जिए हम लोग ने देखी इसके बारे में complete study हम लोग ने कर लिया का सम्विधानवाद क्या है सम्विधानवाद किसी भी देश के सम्विधान में सम्विधानवाद होना बहुत आवश्यक है यदि उस देश के सम्विधान में सम्विधान नहीं है तो उस देश का सम्विधान लोग तांत्रिक सम्विधान नहीं कहलाएगा अब सम्विधान का अरसा क्या है सम्विधान का पासा है कि मतलब की कुछ 4 या 5 पैरमिटर है वो उस सम्धान में रहने चाहिए, वो मैंने बताया है यहां पे फिर से भी एक मिनट बता देता हूं, पहला चीज है वीदी के शासन की सनकल्पना, पहली चीज है वीदी के सासन की सनकल्पना, दूसरा चीज है तटस्त नौकरसा मतलब जो भी प्रशासनिक अधिकारी है वह अपने कारियों के निर्महन के लिए इतनम तटस्त हो सरकार के पिछलगू ना हो जो सही हो तो भरश से अलगरे बीस चीजेश है कि इया फालिका बहारत में गल्त सब्सकरों सब्सक्राइब ना रहे का था ? तो यह सब सारी चीजे किसी देश के सम्मिधान वाद है इसका मतलब वो कैसा सम्मिधान है तो लोगतांतरिक सम्मिधान है हम लोग ने पिछली लेक्चर में देख लिया है अब इसको मैं मिटाता हूं अब हम लोग बढ़ते हैं अनुशूचिया बहुत एच्छे से आप लोट से बना दे चलेंगे बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है आज हम लोगा कोई भी एक्जाम हो यहां से प्रस्ट पूछे जाने की सम्भावना प्रोबिल्टी बहुत ही जादा होती है क्योंकि बारा अनुसूचिया है बारा मैं एकदम सौट एकदम अच्छे तरीके से एकदम ट्रिक से बताओंगा पूरी सारी चीज़े एक बार में आपको याद रहे जाएंगी क्लियर होती ही चली जाएंगे तो देखे दो चीज जो है दो कोशन जो है हमीशा कोशन कॉमन होत है कि मूल सम्विधान में कितनी अनुसूचिया थी मूल सम्विधान में कितनी अनुसूचिया थी अब देखे बहुत सारे लोगों को यहां फिर मूल सम्विधान को मतलब यह बता होगा तो मैंने बता था जो भी वर्ड आएंगे उसका अर्थ आपको पता होना चाहिए और इत्डम सही answer को select कर पाने में सच्छा हो जाएंगे, तो देखें, अब मूल सम्मिधान का आपको अर्थ पता होना चाहिए, अगर यहाँ पर मूल सम्मिधान का अर्थ पता है तो answer आपको फटाक से कचाएंगे, बहुत जल्दी मूल सम्मिधान का अर्थ है कि जब सम्मिधान बन के तयार हुआ, जब सम्मिधान बनकर तयार हुआ, कब बनकर तयार हुआ, 26 नमबर 1949 को, लागू कब बनकर कब तयार हुआ, तो 26 नमबर 1949 को जब सम्मिधान बनकर तयार हुआ, तो उस सम्मिधान को बोलते है, मूल सम्मिधान जिसमें संसोधन एक भी संसोधन नहीं हुए थ there कुल मिलाकर संभीधान सभधवारा पहली बार जब भारत छंबिधान का निर्मार भुआ था उश्क फिर संभीधान का मैज़े कि जब संबिधान बनकर तयार हुआ था उसे ही की बोलते हैं मुल समिधान या दो नोट का लेगे जो भारत का समिधान है वो 26 नूबर 1949 को बनकर तयार हुआ था और लागु का वह था 26 जनवरी 1950 को देखी छोटी-छोटी चीज़े आपको पता हो जीए कथान और कारण में UPSC यहीं से कोशन पूछता है और यहीं पे गलती ह होने की संभावना ज़्यादा हुए जहां पे खलती होने की possibility बहुत जज़यदा होगी, वहां पे में वह को एक तम अच्छे से फोकस करना है तो देखेए मूर समिधान कितनी अनुसूचिया थी सबको पता है आर्ठ और वरतमान में कितनी है तो बारा वरतमान में कितनी अन मूल सम्मिधान बनकर तयार हुआ था उसे ही बोलते हैं मूल सम्मिधान तो चलिए दो चीज़े हैं जो आपको बता होने चाहिए अब बढ़ते हैं अनुसूचिया बारा के बारा अनुसूचे देखेंगे और आपको टेंसन लेनी कोई जो रहत नहीं है बहुत ही आसान तरीक आपको सम्में आका तो चलिए बढ़ते हैं आगे एक बस आप अच्छा तरीके से से अच्छे तरीके शित मुंक स्को बनाते शिए ओ अनुसूची वन जैसे वह पतारों वैसे नोट्स बनाते चलेंगे तो बहुत ही अच्छा आपका एक है प्रॉपर नोट्स तेरा होते चलिया है वेकि अनुसूची वन में क्या था कि जो भारत के जो राज है और संसासित प्रदेश हैं दोनों का ही जो नाम जो अंकित किया ग भारत के राज तथा संसासित प्रदेशों का संसासित प्रदेशों की जो सूची है अंकित की गई है यहां पर मैं लिख देता हूं उसको आप लिजें भारत के राज वा संसासित प्रदेशों की सूची अंकित की गई है देखे इसका मतलब क्या है जो भारत की जितने भी राज है वर्तवान में तो टोटेट है थाईस राज अंकित का देखा गया है अब अनुसंची ऊचा अंकित में उनका नाम अंकित अंकितлек अंकित मतलब लिखा गया है अब अनुसूची तू अनुसूची तू हमें बताती है विविन पदादिकारियों के वेतन भत्ते की बात कहीं गई है विविन पदादिकारियों के वेतन भत्ते की बात कहीं गई है देखें इसका मतलब क्या है कि जो भी बड़े बड़न हमारे देश में अधिकारीयो चाहते की पता हो कि हर एक मंत्रले की होते है जो उस मंत्रले का पूर देखरें करता है और जो भी चोटे से लेंगे बड़े अधिकारे हैं उनके वेतन भत्ते की जो भरबाई है उनके वेतन भत्ते का जो वेतन भत्ते का जो वेतन भत्ते का जो जो भी क्रैटेरिया त्यार किया गया है वो किस आधार पर त्यार किया गया है और इनको वेतन भत्ता कहां से दिया जाएगा तो वो सब सारी चीह जो है अन अनुसूची 2 में, अब आए अनुसूची 3 में, सफ़त के प्रतार की बात की रही है, देखें, आपको घबराने इन जौनत नहीं है आपे, अब लग रहा हो भी कैसे 12 अनुसूचिया को हम त्यार करेंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है, आप एक बात फूरा नोट्स बनाईए, और नोट्स बनाने के बाद उसको एक बार, दो बार, तीन बार देखें, बस केवल क्या है, देखना है, तो क्या है चीज़ों को देखके, और सुनके, और पढ़के, बहुत ही आसानी से चीज़े याद हो जाती है, क्या है सबत के प्रकार की बात कही गई है, कि जैसे देखिए, बारत के जो भी राष्ट पती बनते हैं, वो किसको किसको सबत दिलाते हैं, तो वो सबसारी चीज़े आपको पता होना चीज़े, प्यम को सबत कोन दिलाता है, राजपाल को सबत कोन दिलाता है, तो वो सबसारी चीज़े कि सबत के प्रकार की बात कहां पे की गई है, तो अनुसुची तीन में की गई है, तो आप आप लोगों क्या है, अभी न्यूस चैनल से बहुत जुड़े होनगे, तो आपको पता हो संपत दिलाते हुए आपको मिल जाएंगे तो यह सब सारी जी आप क्या है छोटी-छोटी जी आपको पता होने चाहिए तो अनुसूची तीन में संपत के पटार की बात कहीं के लिए है अब आया अनुसूची चाहर कि बटार जानना नुन संपत कुल आई है वह मतला तो यहां पर हमें कि इतना हें में राजसभा सिटों का अबंटन। कैसे करना है वह बतलाता है तो अनुसूची चाहर राज सभा सीटो का अबंटन तो हम लोग अभी कहा है बारा अनुसूचिया पढ़ना है तो अभी चार अनुसूचिया हो गई है इसको मैं फिर से गवर आपको बता देता हूं अनुसूची 1 में क्या है भारत के जितने भी राज जहर और संग्सासित प्रदेश है उन सब की सूची को अंकित किया गया है अनुसूची नंबर 2 हमें क्या बतलाती है तो विभीन पदा दिकारेयों कि वेतन भत्ते की बात कही गई है अनुसूची 2 में अनुसूची 3 हमें क्या बतलाती है तो अनुसूची 3 हमें सबत के प्रकार की बात कही गई है मतलब कि अनुसूची 3 में यह बतला गया कि सबत के प्रकार की बात कही गई है तो अनुसूची 3 में कि अन्सूची चार अनुसूची चार राज सवा सीटो का अवंटम कैसे किया जाएगा वो बतलाता है हमें अन्सूची नंबर 4 अब इसको नोट करें यह तो स्क्रीन सॉट ने लिजए फिर में क्या है इसको मिटांगा तो फिर यह बागी कान सूचय करांगा तो इसको पहले दूब टंब कर दिजिए हैं चलिए आप लोगोंने लिखी रहोगा और ने लिख पाए तो स्क्रिम्साट ले लिजिए फिर जब क्लास खतम होगी तो आप उसको कवर कर लिए विचली बटाता हूं मैं हाँ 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 है अनुसूची 5 हमें क्या बदलाता है देखें जो पूर्वत्तराज है कौन सा पूर्वत्तराज होगी असंग मिघाल है इसको आप ऐसे आखते लिए टी एम एंड एम यहां पर मैं भी लिख दूंगा के वाद आप इसको सब्सक्ता समझे है असंग तिप्रा मिघाले मिजोर्व यह चार राज के अलावा जितनी भी छेत्री जन जाती है उनके लिए विशेष प्रावधान की योजना बनाई गई है अंशुची नमपर पांच में समय में है आपको इता है रखना है एंड एट्यम एंड एम यहां पर आपको एम से मड़ीपूर भी आता है लेकिन मड़ीपूर को आपको नहीं रिखेना है किवाद असम तिप्रा मिघाले एंड मिजोरम यह चार राज्य आपको पता हूं चीए इन चार राज्यों के अलावा इन चार राज्यों के अलावा जितने भी जितनी भी जगा पर छेत्री जन जाती है उनके लिए विशेष प्रावधान कहां पर किया गया है तो अनुसुची नंबर पांच में किया गया है तो इसको मैं आप यहां पर लिख देता हूं अगर आप लिए इसको ऐसा बनाना चाह मेखाल है और मीजोरां इन राज्यों के अलावा इन राज्यों के अलावा छेत्री जन जात्यों के लिए विशेष प्रावधान तो समय अनुसुची नमर्पांच आसम तरुपरा मेखाले और मीजोरां इन राज्यों के अलावा इन राज्यों के अलावा छेत्री जन जात्यों के लिए विशेष प्रावधान की बात कहां पी की गई है तो अनुसुची नमर्पांच अब आईए अनुसुची नमर्पांच ने अगर यदि कोई भी ड़ावट हो रहा है तो प्लीज उसको कमेंट वॉक्स में में ..मेंसन करें मैं आपको हंडेड्ल पशंट नेक्स लेक्टिर में आपके ड़ावट को पूरी तरह से क्लियर कर दोगा जो भी डावट है तो नहीं रहेगा अगर फिर भी कोई डावट होता से पाइंसरी पांचान दिए प्राइस के अलाबा नुस्यार नमबर पांचया गया है ने इनीं ही पांच्राजया को अनुसुची नमबर छै में अंकित किया है इन राचों की इन राचों की जितने भी छेत्री जैने जाती है इसके लिए विश्यस प्रावधा होगे देखिए असाम मिघाले त्रिपुरा मिजोरां असाम मिघाले कि प्राव मिजोरां इन राचों के छेत्री जैन्जादियों के लिए विश्यस प्रावधा होगे तो आपको पांच और श्याद के लिए पांच पता तो पांच आपको पता जाएगे देखिए पांच क्या पताता है कि असाम मिघाले और मिजोरां इन राचों के अलावा जिदनी भी छेत्री जैन्जाती है उसके लिए विश्यस प्रावधान की ओजना को हम प्रावधान अनुसुची नंबर पांच में अनुसुची छे क्या बोलता है असाम मिघाले तिप्रा और मिजोरां मतलब जो इसमें नहीं है वही इसमें है यह समझे जैसे इसमें असाम मिघाले और तिप्रा और मिजोरां इन राचों के अलावा जिदनी भी छेत्री जैन्जाती उसके लिए प्रावधान छ्य क्या बोलता है असाम मिघाले तिप्रा और मिजोरां इसके विए क्या है विश पिर कहा अनुसुची नंबर साथ हमें क्या बताता है केंद्रभार राज्यों के मत सक्ति विभाजा बहुत इंपॉर्टेंट अ बहुत ही इंपॉर्टेंट है वह अनुसुची नंमर साथ अग्जाम एंवेसा ही वहां से कोश्छन पुछा जाता है, तो आप इसको नूट करि कि अपर नोट कर लिया होगा कि अपर नुसुची नमबर साथ कि अनुसुची नमबर हमें साथ क्या बता है केंद्रवार राज्जव के मत सकती भाजा कि जो रूप रेखा है वो इस पश्ट करता है वो अनुसुची नमबर साथ केंद्रवार राज्जव के मत सकती भाजा करता है अब देखिए साथ अनुसुचिया है स्वार राज्जव के मत सकती भाजा करता है अनुसुची नमबर साथ अब देखिए हमारे समिधा में तीन सुचियों का अनुकित क्या गया है संगु सुची समवर्थी सुचिया और राज्ज सुचिया देखिए ये तीनों को हमनों को अलग से पढ़ना है समवर्थी सुचिया में कितने विशय वस्तु दिये गए हैं इसको अलग से डिसकस करना ही है बट यहाँ पर आपको यह पता होना चाहिए समवर्थी सुचिया तो उसके मूल समविधान में 97 विशय वस्तु थे मतलब 97 विशयो पर कानूं बनाने का अधिकार इसको प्राप्त था तो केंदर सारकार को बट अभी कितने हो गया है 97 विशय वस्तु पर कानूं बनाने का अधिकार अभी 100 समवर्थी सूचिय में भी पहले 47 विशय वस्तु थे अब तिकते हो गया है 51 पहले 47 विशय वस्तु पर कानूं बनाने का अधिकार इसके पास था केंदर वा राज दोनों के पास था केंदर वा राज दूरों पास था मतलब इसका यह है कि केंदर भी कानुम बना सकता था और लेकिन राज तभी कानुम बना सकता था उस विषय वस्त वilyबस्ट उपर बना सकता था रॉख केंद्र सरकार इस पर पहले से कोई कानूम ना बनाया हूँ यदि उसके लिए पहले से ही केंद्र द्वारा कानूम बनाया गया है तो राज विषाय में कानूम नहीं बना सकता अमनों आगे बहुती празд भी इक पाँढ़ना यह आपके सलेवस का हिस्सा है तो कि वह आप इत्ता देखे यह क्या है Mool सम्हिदार? Mool पतला माँको पता है ना कि जब सम्हिदार बनकर तरयार हुआ तो 97 विशेवस्तु थी वट अभी कितनी 100 समवर्थी सूची में कितनी विशेवस्तु थी 47 अभी कितनी है 51 कि राज्य सूची में कितनी विसर्वस्तु थी पहले 60-60 अभी प्रेजेंट में 60 वाल है इसका मतलब यह है कि 66 विसर्वस्तु पर राज्य कानून बना सकते था अब आपको यह भी पता होना चाहिए कि राज्य सूची पर भी कानून बनाने का दिकार केंद्र को पापत है ले एक साल के लिए ही वैलिड होता है यहां प्याप अभी नोट मत करें आपके वह लिता नोट करें सक्क्यों की वाजन के लिए तीन सूची है संगु सूची संवर्थी सूची जाजी सूची संवर्थी सूची संवर्थी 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 संवर्थ सब्सक्राइब इक बात समझ वार होगे कि करेंद्र जो है केंद्र अपना दायरा दीरे-दीरा बढ़ा रहा है और राज क्या है? राज जो का दायरा दीरे-दीरे गट रहा है आकड़े देखके ही आपको समगे आना चाहिए तो यहां पर आपको एक बात ध्यान में रखना है कि समय के साथ केंद्र अपने आपको मजबूत इस्थती में करते हुई चला गया और राज धीरे-धीरे क्या होगे विधी निर्माण की according to विधी निर्माण धीरे-धीरे कम जोर होती चले गया देखिए ना पहले छाशाट विसवस्तु पर बनाने का दिकार था अभी 61 है पहले 97 था संगुसूची का अभी 41 हेंडड है तो संगुसूची की विसवस्तु बढ़ रहा है बट यहाँ पर राज सूची के विसवस्तु घट रहा है इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यही रहा कि केंद्र अपने आपको दिरे-दिरे मजबूत करते चला गया, और राज दिरे-दिरे क्या होगे, पंजोरोती चला गया, चलिए इतना नूट करिए, फिरमनों बढ़ते हैं आगे, अनुसुची नमबर 8, अनुसुची नमबर 8 है अधि पहले आप आच्छे देल्ट्स बनालिए फिरमनों बढ़ते हैं कर दोजाए, इसका फ्यूचे पिप्टी वर नहीं है यहाँ पे 52 है, इसका थाधर समाइना सिर्फ होई है, 47 सिर्फ प्युटी टू, इसका फ्वड़सा मुस्टी वर्प्या ऍेज़ीं अ जवजा ल आपने बढ़ियां तरीके से बनाते चलिए नोट्स बहुत ज़र्द इंक्वर्टेंट है नोट्स बनाने से क्या है अब चीज़ों को बहुत ही जल्दी रिवाइस कर सकते हैं अगर मुट्स नहीं है तो पूरा किताब देखे बंटा बैटना पड़ेगा अधे कि अन्सुची अब यहां से भी कोशन बहुत ज़र्द पुछ आते जो भी एक्जाम के त्यारी कर रहा हूं स्टेट PCS UPSC कोई भी एक्जाम यहां से कोशन आने की समद्वर्णा बहुत जाला है यहां से मतलब कि पूरी अनुसूचियों से अब देखे मूल समिधान में कितनी भारती भास बरतमान कितनी है बाइस भारती भास आया तो मूल समिधान में मूल समिधान में 14 भारती भास आयए थी और बरतमान में 22 को कुन सी है उसको भी लिख देता हूं हिंदी आपनों भी लिखते चले हिंदी उर्दू बंगाली मराथी पंजाबी गुजराती पुडिया मिजो असमिया कोंकर मल्यालम तेलगू संस्क्रेट नेपाली नेपाली कितने हुए एक दो तीन चार पांच शह साथ आठ नाव दस ब्यारा बारा तेरह चोगदा तो हिंदी उर्दू पंगाली पराथी पंजाबी गुजराती उडिया मिजो असमिया कोंकर बल्यालम तेलगू संस्क्रेट नेपाली और और देखें कस्मीरी कस्मीर में जो बोली जाती है कस्मीरी और और देख है मरी पूरी आपका अब देखें पाइस भासाओं को पढ़ना है इसको अपने नोट करिए हिंदी उर्दू और देखें चाल भासा ऐसी है जो कि वान्यर संसा नेटिट टू संविधान संसोधन जोड़ी गए उसको अमरूर पढ़ेंगे इसको आपने पहले इतना नोट करिए करेंट है 2003 में बनी गई उसको जोड़ा गया फिर भी उसको क्या है अलग से उसको अमरूर पताएंगे कौन संविधान से जोड़न गयता है तो उसको जोड़ा गया वह इंपॉर्टेंट है इसको आपने पहले इतना नोट करिए देखें दो वाजा यहां पर यहां पर छूड़ गई थी कौन कौन से तो कंण आपके कंण चुड़ गई थी और दूसरा तमीर यह दो छुड़ गई थी अब इसको नोट करिए रहे एक दो तीन चार पांच चैसा आठ नवा दर्स ग्यारा बारा तेरह चोड़ा पंद्रा सोड़ा सत्रा ठारा अठारा भासाय होगे चार भासाय को नाइटे टू संविधान संसोदन 2003 में जोड़ा गया खुण कुण जी थी बूड़ो बूड़ो डूंगरो मैथली संथाली इस चैसा पहासाय ते जिसको जोड़ा गया 2003 में 290 संविधान संसोदन के तहर आपके मूर संविधान में कितनी भासाय थी 14 अभी कितनी है 22 4 भासाय का प्प इसको नोट करेंगे इसको ध्यान से और यह पूरी बाइस भासाम को आपको नोट करना चाहिए इसको नोट करिए पहले पढ़ते हैं आगे या फिर स्क्रीन शॉप ले लिए देखें अनुसुची नमबर नौ को निशुची नमबर नौ हाँ बितलता है कुछ विधी का विधी मानी करन इसका अर्थ में आपको उगता हु ऑकुछ विधियों का विधी मानी करन अभी Wow प्रतम संविधान संसोधन में जोड़ा गया कुछ विधी का विधी मानी करण का मतलब समझे केंद्र जब भी कोई कामन मनाता है तो कई बार केंद्र राज स्वतन्तर होता है उसको पालंग करने वा ना पालंग करने के लिए जैसे अभी आप लोगोंने कुछ दिन पहले मोटर वाद आया था तो कई सारी यही कानूने का तो तो क्या है कुछ ऐसे कानून बनाएगे जिसे अनुसुची नमबर 9 में डाल दियागे तो उसके तहट क्या हो जागा कि राज को हर हालत में उस कानून का अनुपाला करना पड़ेगा इनती बाते साम में आगे होंगे तहीं आपको मालूम होना चाहिए अब अनुसुची माइंड में पूरी तरह से सर्थ हो जाएंगे कभी कभी भी चीजे नहीं बोलेंगे तो देखें अनुसुची नमबर 9 क्या बताता है दल बदल कानून आप लोगों ने देखा होगा अभी एक कुछ दिन पहले मात्य प्रतिस में मादा रास इंदिया क्या है कॉंग्रेस पा बदल कानून की मादम से यह दिए दल बदल कानून मादम नहीं होता तो उनकी क्या सदस्ता निरस्त कर दिया दे लेकिन अभी कहा है उनकी सदस्ता निरस्त नहीं कर दियाएगी क्योंकि दल बदल कानून भारत में अर्चुबैकाव आया है बानवे संभीधान संसोधन के द तो चल रहा है केस का मतलब कि जो अभी क्या है थोड़ा अपनी पर्टी से नराजगी के चलते किया है, दुशरे पर्टी में जाने हैं जोच रहा है, कब समगो पाया, 1985 के पहले है, 1985 के पहले कोई नेता दल बादलता तो उसकी क्या है सदस्तन हिरस्ट कर दिया दिया थी, जिल आदिनियम पंचायति राज अदिनियम के तैता है संसोधन यह अपको पता हुआ ची पंचाती राइज दनी हम तो आया कब आया दो ज़िए नाइटीन नाइटीटु में कौन संसोधन के तैया तो यह है अनुसुची नंबर गया अब एक बच्छा है अनुसुची नंबर बारा तो आप लोग यह वाला नोट करनी हैं तो इसको मैं बैटाता हूँ इसको आप प्लाग नोट करने चाहत तो आप इसक्रिंशॉट ले दीजिए चलिया इसक्रिंशॉट ले लिए हमें आयोग अनुसुची नंबर बारा नगरी वा इस्थानिय सरकार के लिए आया था नगरी वा इस्थानिय सरकार का निर्मार अब इसका अर्थ क्या है कि देश के अंतिम हिस्से को मुख्य विचार धारा से जोड़ने के लिए ऐसा किया गया था तो यह रही आपकी पूरा अनसूचिया एक से लेखे पूरा बारा तक बहुत ही अच्छे देंग से मैंने आपको बताया और आपको पूरी चीचे क्लियर हो गई होगी होगी यह थी अभी भी कोई डवट रहत है तो प्लीज उसको कमेंट बॉक्स में में करिए अनसूचिय नंबर है से अनसूचिय नंबर 12 तक हमने यहां पहले पुडिए mess और वीडियो पसंद आती है तो please like करना और जो भी exam कि तहारी करना है आपकी friends में family में तो उस वीडियो मेरी वीडियो को please share करना है तो चलिए विडियो देख रहा है वीडियो पसंद आ लिए तो प्लीस लाइक कर दीजेगा और चैनल को हाँ चैनल को सस्क्राइब जरूर कर दीजेगा तक ही लेटिस्ट वीडियो की नॉटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे और बेल आइकोन को दबाएंगे तभी आपकी की नॉटिफिकेशन के मतलब से चलिए सब्सक्राइब मिलते हैं गुटबाएं थैंक्यू इसको अब लूट के लिए जारा हम से